हेलो इस्टुडेंट्स मैं लोग इंतना जावत सिरी जमाई इस्टूट के यूटूब चैनल पर एक बाग फिर से आपका स्वागत करता हूँ दियर इस्टुडेंट्स आज हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 10th Mathematics जिसमें हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10th Mathematics का चेप्टर नबर 2 जिसका नाम है पॉलिनोमियल यही चेप्टर आप लोगोंने क्लास 9 में भी पढ़ा होगा वहाँ भी चेप्टर नबर 2 पॉलिनोमियल ही था हिंदी में इसको बहुपद भोलते हैं इसका आज लेक्टर नमर 1 होने वाला लेक्टर नमर 1 क्लास 9 और क्लास 10 के लिए कोमन वीडियो होगा इसके साथ ही हम यहाँ पे हिंदी मीडियूम और इंग्लिस मीडियूम के लिए अलग-अलग वीडियो दिमनाइंगे कि Hindi medium और English medium का comment video रहेगा जो terms मुझे English में लिखने हूने को मैं Hindi में लिख दूँगा जिससे की Hindi medium वाले बचों के लिए भी ये बेनीसिसरी रहेगा तो चलिए सुनु करते हैं सबसे बेले हम यह देखना है कि क्यों पढ़ेगे हम क्यों पढ़ते हैं क्योंकि बिना किसी भी कारण जाने हम यहां पढ़ेगे कि हर चीज का कोई नो कोई परपल होता है कि हम एक कहां ही जूच करने वाले है उसके बाद में हम यह देखेंगे कि इसके बाद में हम देखेंगे तर्म्स क्या होता है पत्त किसे कहते हैं और टर्म्स में फिर दो डाइप के टर्म्स होते हैं इसके बाद में हमने चोटा सा टोपिक ओर है इसके बाद में हम क्या करेंगे इसके बाद में हम करेंगे इसके साथ ही हम करने बहुत सारे केस्ट जिससे कि हमारे को जितने भी टॉपिक्स हमने आज कवर किये उनके अच्छे से पॉनसर क्रिया हो जाए और हमारे को उनकी क्या बनाने भी आजाए तो चलिए शुरू करते है तो सबसे पहले हम यह देखते हैं पॉलिनोमियल का । नोमियल का मेनिग होता है डर्मस इसका मनलब होता है पन अब यह देखते कि इसको पढ़ना क्यूं होता है हमारे को इसको समझH से पहले हम देखते हां की तीन कि ने मं पढ़ा होता है यहां एक बोल है इस बोल को फेका जह नाय तो फेकते हैं तो moi कैसे चलती है इस तरीके से चलती है तो यह और पसले से एक नेधा कें जो इक्वेशन होती है वो भी तरीकी की क्या है पोलिमोमिल की एक्वेशन अपढ़ने माज इसके आलावाद आप लोगोंने देख होगा एफिल टावर के इंदर अप ध्यान से देखोंगे न तो नीचे आपको इस ताइप की सेव दिख रहे हैं तो यह सेव भी क्या है एक त ये यूज़ नहीं होगा तो कि हम ये बनाने की मेड़ते हैं ये हम जब पढ़ेगे जिसे फिजिक्स में 11 के अंदर ही चेफ्टर पढ़ने को मिलता है तो वहां इसकी डीडल डीपिया सारी इसकी इक्वेशन बनानी पढ़ती है तो वहां वोग यूज़ करते हैं अभी हमारा हम का में हम बीड़े किने करने दराउं तो और इस्तों रागास का थे वेलियुयग के वर मुलता है तो अब हम देखते हैं कि अभी को कि से कहते हो यह तो तो यह मिलीकुड का अम शॉचल संदी को अईसी कोई चाहिक्र लेली कि ऐसी जिस्की जी भेंशर यह वह वह तंदेल एसी चीजों को क्या बोलते हैं हम वेडियेबल्स बोलते हैं अब यह बदलेगी क्या अपोर्डिंग टू क्योस्चन या फ्रिव सिच्वेशन सिच्वेशन क्या होती है क्या से बदलेगी यह तिको समझते हैं एक बहुत अच्छा एक्जामपल इसका देखो जैसे मैंने यहा स्वान मालेको मैंने थीन रेक्टेंगल बनायाय क्या तीनो डेटो की लंबाई चोड़ाई बोनों सेम हैं क्या इसको यहां इसका लंबाई बदल के यहां इसके लंबाई यह हो गई इसको लोग सतस्तर के दесь सिंस्lor किया जाता। लिए यहां इनके यहां कि यद हो रही है रहता проблема क्या ननीकिक क्या ऐस रृत रही है वो कि अम बंधी कर दिया मतलब बदल रही है हो इसा दिया मे 1994 में सब्सक्राइब करेंगा कुद आख छी से हमेरे में यह सपित्रली की आखम है है हम कॉंस्टेंट को भी किसी जिम्ब से या किसी अल्फावेट से डिनोट करते हैं इसको सब्सक्राइब यह लिखा है स्पीड अफ लाइट आप रगोंने टेंज में पढ़ा उगा ग्रेविटेशनल वाला चैनल वाला काइब अफ फिक्स होती है उसी तरीके से जो फिर फ्राइट वेक्यून जहां हवा भी नहीं होती उस जगह पर लाइट है कितनी स्पीड से चलती है 3 x 108 meter per second इसको जाब आप 0 लगा के वह सोई करोगे तो लगबाग 30 करोर मिटर में चलती है तो इसी जो फिक्स होती है किस अंदर वेक्यून किया होता है चाहां हवा भी Candice तो इसको आपधिन करतें सी से विस्दुषना अगर गिताआ करना पूलेसिजस स्वालेसिय ग्या रहे डिें तो उसका मीनिंग क्या है वेरियबल देकर अगर बोल देता है कि वो जो c है किसको रिपरेंट करता है स्पीड ओफ लाइट को तो हम बोलेंगे कि वो वाला c क्या रहेगा इसका मतलब यह क्या है अचाद है अब यहां देखो ओस्टेंट को बोलते हैं वो मैंने लिख दिया इनकी वेरियू क्या होती है फिक्स होती है बदलती नहीं है जैसे केसी क्या हुआ है दो लिखाव है तो वो दो ही रहेगा अपने अपोड़ी भी बदल जाएगा माइनस 5 माइनस 5 भी रहेगा ऐसे 7.2 और 5 अगयरा इनकी वेरियू भी क्या होती है फिक्स होती है तो यह कंडिशन के अपोड़ी बदलती नहीं है हर क्या रहेगी अगर यह लिखी भी यह तो से हम वेलेबल के बारे में पढ़ते हो और फिक्त तक यह अपने बढ़ते हैं परशे के बारे में पढ़ते Και के अधरि का दीम अग्दर का वारुत हो से नहीं की आग़े शन्च के आगे ह। का आपने क्या नाम दिया है Algebra बोलता है उसको एलजेब्रा सही एक चीज निकल के आएए देखो Algebraic expression जिसको बोलता है तो देखो Algebraic का मतलब क्या हुआ ऐसा को दिखेगा ऐसा को इसा expression दिखने वाला जिसमें हम variables भी देखेंगे और constants को भी देखेंगे तो तो देखो मैंने लिखने दिया है कि combination of variables यानि चांद गातों and अच्छा यानि constants with mathematical operators अब mathematical operators क्या होते है प्लस माइनस, multiply, divide वगेड़ा इन सब का use करके variables, constants को combined करके लिख दिया जाए माइनस 3, x, 4, plus 7 अब इसके अबना देखो x, y और z यह तो variables यूज किया है हमने इसके अलावा 2, minus का 3 और 7 यह constants यूज किया है इसके अलावा देखो यहां पर 3 sign भी यूज हो है, minus, plus तो आपको दिखी रहे होंगे, इसके अलावा इनके सब के बीच में कहा है, multiply वाला sign में यूज हो है वह वाले parts, वह वाले parts, चो plus और minus से क्या होते है, separated होते हैं, तो देखो जान से इसको देखो, मैंने दिखा लिए अबले, parts of an algebraic expression, which are separated by sign of plus and minus, यहीं प्लस तता minus से विभागित, बीच में जब के भाग क्या कहलाते हैं, तर्म्स कहलाते हैं, अब example से समझो देखो, मैंने य यह example यहां लिखा है, two x square y minus three x y plus seven, अब यहां देखो, plus और minus और plus से लिके तीन parts बनते हैं, जो कि मैंने देखो, यहां पे cloud type का बना के लिखा है, तो एक part कौन सा हो गया, two x square y, और एक कौन सा हो गया, minus three x y, और एक कितना है, seven, तो यह तीनों इसके parts कहलाते हैं, तो यह parts कह कहलेंगे, इसके terms कहलेंगे, तो ध्यान से देखो, मैंने एक ची डोल लिखी हैं पे, जब भी कभी किसी भी algebraic expression का terms लिखोगे, two x square y, three x y, और seven, लेकिन मैंने यहां देखो, minus three x y, लिखा है, तो यह भी ध्यान देखना है, कि जब भी terms लिखे, two x square y, हमें साइन को भी ध्या में रखना है, इसको रॉन कर लीजिए, फिर अगले वाले स्काइट पर चलते हैं, अब हम देखते हैं, कि like terms and unlike terms क्या होते हैं, तो देखो, like terms किसको बोलते हैं, अगर दो terms या, दो से जादा terms हो, जिनके variables, यानि कि चर क्या हो, same हो, लोलों के इंपर same variable यूज करें, या उन उन चरों की साथ के साथ त्यान दरना, उन चरों की जो variables यूज करें, उनकी powers, जिसको exponents भी बोल सकते हो, यानि कि उनकी घाद, वो भी क्या हो, same हो, तो ऐसे दो या तो से ज्यादा terms को हम क्या बोलेंगे, like terms बोलेंगे, example देखो, यहाना देखो, इन दोनों terms के अंदर, क्य चलते हैं, तो दोनों की power भी same थी, यानि यह यह दोनों condition satisfied हो रही थी, तो हम बोलेंगे कि यह दोनों terms क्या केलाइंगे, like terms केलाइंगे, इसी तरीके से देखो, यहान देखो, यहान वेडियेबल क्या x और y है, यहान बी x और y है, यहान वेडियेबल में x की power 2 है, यहान ब साथ किसे कहते हैं. तो इसके तीन Secne case बन सकते हैं. तीनू case मैं सब्सकते हैं. हो सकता है variables तो क्या हो? दोनों में same हो. लेकिन उनकी powers क्या हो? different हो. साथे साथ example में समझते हैं देखुँ. हे यहाँ थो एकस है, यहाँ मैं है लेकिन पावर्स क्या हो सेम हो तो देखो इस एक्जाम्पल में देखो X की पावर कितनी है 1 है Y की पावर भी 1 है तो पावर सेम दिख लेकिन सब्सक्राइबुकित बिरीड़नों उसकिक भेडिव 1 वी 1 यहां पावल कैरों चिर्ट होंता हुआग ऐसे सब्सक्राइब तो देख भीडिव ऐसानी डिख्याल नगी यहां वहारना एंपना थेलीज़ क्यों मतलब एक बहुत important note है वो क्या है वेखू केवल हम क्या कर सकते हैं यो light terms होते हैं या इसको जोड़ सकते हैं या घटा सकते हैं इसको ऐसे समझ सकते हो जैसे माझो कि मैं 5 kg लेकर आया हूँ उसको मैं 2 kg चीनी से ही प्लस कर सकता हूँ कभी भी मैं 5 kg चीनी को दो रुपए के साथ में प्लस नहीं कर सकता क्योंकि वो चीनी है किलोग्राम में यूज हूई है वो रुपए में यूज हूई है दोनों अलग अलग ताइप की चीज़े हैं तो उनको यूज नहीं कर सकते हैं यहां देखो only light terms can be added and subtracted केवल समान बद ह क्या है यहीं पर इसके अलग नहीं कर सकते क्योंकि दोनों क्या है अलाइड टरम से हैं तो इसको हम क्या करेंगे हैं यहीं पर इसको कर लेगी तो इसको भी नोट कर लीजिए फिर अगले बारे स्काइब में चलते हैं अब हम देखते हैं कि factors or coefficients क्या होते हैं इसको समझते हैं देखो कि एजांपल लेता है एजांपल के से ही हमारे को समझ में आयागा कि यहां क्या लिखा लेको 2x2y-7xy तो 2x2y इसका एक term है यह जो term है बहुत सारी चीजों से मिलके बनाने को किसके तो मैं एक सुसक्वाइब किससे मिलके बना हुआ एक सो एक से मिलके बना हुआ है तो ध्यां से सुना मेरी बाहाँ है किसको बोलते हैं कोई भी टर्म बहुत सारे अलग-अलग-डियेबल और प्रोड़क्त से यादि कि बनता है तो वो हर एक पार्ट जिसको ममने मुल्टिप्लाई किया था वो क्या रहा रहा है इसका एक कुल अधु तोड नी सकते जैसे x square को हमने तोड की क्या लिख लिख लिया था x multiply x और जिसको लाश्क में हम आगे swole नी कर सकते उसको बोलते हैं e-reducible form यानि कि इसको आगे हम reduce नी कर सकते यानि कि तोड दी सकते तो वह वाला रूप हमने बना लिया अब इसके अलाबा देखो इसको कही और तरीके से भी लिख सकते हैं जैसा हम बोलें कि इन तीनों को multiply करने पर क्या हमें यह मिल जाएगा तो हम बोलेंगे 2 x square और y यह क्या है क्या है इसके इस टरीक्टर क्या हैं मिल जाएगा यह मिल जाया है तो x2x2y, इसका क्या हो गया ऐसे इसे को टू आए और एक सुस्कार को मुल्टिप्लाई करने पर भी क्या मिल जाएगा यह वह लाटा मिल जाएगा तो फेक्टर इसी तरहीं से आगे भी बहुत सारे इसके बना सकते हैं तो फेक्टर का सिंपल मीनिंग तो लोग यह धान रखना कि कोई कि यह द conserve और जोर्ट का सब्सक्ट्र है तो यह फेक्टर हें उसको फेक्टर गॉाने का थिक कर सकते हैं तो अरह ये इसको चल ऑद फ़ी बोल सकते हैं। एक होता है जिसके अंतर केवल कुंस्टेंट वाला पार्ट होगा। जिससे 2 मिल्ड़न फ़च तो इससे हम क्या बैंगे एक नया वाला टुपिक हमें स्टार्ट किया है। कोफिशन क्या होता है सम्झोग जो किसी भी डर्म का जो निमेरिकल वेक्टर होगा यानि कि अंक वाला प्रक्तर होगा वह ही क्या कहला तो उसका पॉफिशन के लिए उसका पॉफिशन क्या जैसे यहां देखों बलाइए कि अंकिवाला पार फॉफिशन के तो यहां क्या क्या होगा इस वाले टर्म कहने हो शेख लूट्र, लिक्या अपर यहां नबलक्तर क्या होगा तो यहां इसका कमकिशन क्या होगा वर गी अब यहां इसके x के multiply में क्या है? माइनस निखा गया के बार, तो हम इसका meaning क्या समझ सकते है? माइनस 1 समझ सकते है, तो इसका coefficient कितना हो जाएगा? माइनस का 1 हो जाएगा, तो दियां रखना है, जिसके आगे कुछ नहीं निखावा, उसका पोफिशन कान क्या होता है जिसके मैनस दिखागा है मैनस दिखागा है, तो presenting क्सशन आवा तो कों से बहला, जिसके साथ और जितने भी पर्टरों अन्हें क्या से का निजा तन सकते कान के नहीं, उसके बोनाद निजाबता है जैसे खाय सा खूश ले कि बताओ पोफिशन्ट भाद रहाँ तो X स्कॉइर एक फेक्टर है यहां उल्लेडी बढ़ चुके तो इस वाले X स्कॉइर प्रक्रका क्या बरना बताओ गुनांद बताओ तो इसको कैसे निकालते हो देखो यहां से समझ लो अभी आप लो चाठ बात केसं में इसी में से और करवा दूआ तो वो समझने हो अच्छे साथ है तो किसी भी factor का coefficient होता है याई कि गुणान होता है वो क्या होता है उस factor को छोड़कर ताम का बचा वहाग क्या होता है उसका coefficient क्यों आता है तो वा रह श्टय तो इस से वी क्यों कि दिए? और झालते हैि तो य को पूचा है तो तो य का को बचेगा? 2 और y को छोड़के कैं बचा, minus और x² बचा, तो इसका coefficient क्या होगिया, minus x² होगिया, अब को यह सा पूछे, बताओ कि 2 x² y का coefficient बताओ, आई पो फि्मग भाक फैट क्या एक घंडल दो खोड़ उसको चौह साथ इसको चोड़ भालो इसके अलावा क्या ऊचा था इसके लावा पचा आप्यान स besta निए उसके निए जो इन-न से मैं सतफर later वी न वहले बयान डना इस्ताبة अच्ज़ इसका coefficient बता करना है, तो हमें क्या करना है, जो numerical factor होगा, इसी को क्या मानना है, coefficient मानना है, यानि की गुणात मानना है, तो यह चीक पर नोट करनों, फिर आले बढ़ते हैं. अब हम polynomial का meaning समझते हैं, polynomial की definition समझते हैं, तो देखो ध्यान से देखना, इसको समझने से पर हम दो examples को देखते हैं, और examples को देखने के बाद में, हम polynomial की definition पर आते हैं, तो हमने polynomial का meaning तो समझी लिया, कि ऐसा कुछ expression जिसमें बहुत सारे क्या हो, तांस हो, तो यह दि कि पदल, आ मैंने note किया है, यह रहा, और एक example यह रहा, तो देखो, example है 2x square minus 3 root x plus 7, यहाँ variables कौन-कौन से यूच किया हैं हमें, और उन variables की power कौन-कौन सी है, और मैंने यहाँ लिखा रहे को, इस वारे time के अंदर variable x है, यहाँ भी variable x यूच किया है, यहाँ पे कोई भी variable नहीं है, इस powers है, कितनी-कितनी है, मैंने यहाँ रहा रहा होगा, क्योंकि x की power 0 का मतलब क्या होता है, किसी भी number की पावर अगर 0 है, तो वो क्या होता है, तो यहाँ एक सी power 0 गढ़ाबर 1 है, तो अगर हम 7 को 1 से multiply करेंगे, तो 7 ही आयए, तो मान लों कि x की power 0 था, तो उसके साफ से बिवर की पावर केत्म होगई जीन होगई यहांने इस वाले एलजेब्रेट एक्सपरेशन में आपने क्या किया उसके सभी वेसी पावर को निकाल लिया यहां के अपर एक्साइब लिखा हो क्या है धेको तो यहां x यह वाले वीडियेबल की बावर क्या है 3 है और यह रिज़ें बावर 2 है यह बिलकी बावर वट्षों यह यह ल किवस्ट propio जीरום है अब यह भी एक एक度 एकुटrauen आसप्रेशन है क्यों क्यों कि यहां भी क्या है है वेकिन हैं कि दूनों वे अंतर क्ヤहा है वह चीज सबस Kadem इस को आ precious इसके ऊठो किये उपर चल जाएगा को यह साथो किद्ध इसकी साब से यहां कितनी होगी माइनस का यूगी तो यहां क्या हो रहा है जो भी powers है variable की वो क्या है? Friction में भी दिख रही होगी minus की भी दिख रही होगी plus की भी दिख रही होगी 0 भी दिख रही है यह सारे टाइप की powers है लेकिन इस्वाल एक्स्पेशन में जो power से बहुत है एक बीजिये बेंजक होता है एका मतलर है एलजेब्लिक एक्सपेशन जिसके जो वेडियेबल्स यूज करते हैं यानि कि जो चरी यूज करते हैं उनकी पावर्स क्या होनी चाहिए हमेसा नो नेगेटिव इंटीजर्स अधार होल नंबर्स भी बोल सकते हैं हिंदी में बोले है ए निनात्मा कुलाख्या पुल संक्या अब क्या मतला हुआ इसका मतला क्या भी पावर्स करक्षेंक और माइनस की होनी चाहिए वह पावर्स क्या होनी चाहिए जीडो वन्टो थुट्री फोरफाइव इनमें से अगर नहीं पे और है तो हम बोलेंगे कि उस वाला एक्स क्या है कि दोनों के अंदर तो यूज करते हैं यह तो उनमें एक similarity है लेकिन difference यह है कि algebraic expression में क्या पावर कुछ भी हो सकती है लेकिन polynomial के अंदर जो भी powers होगी जो भी घाद होगी वह हमेशा क्या होगी 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 इन ही मैं से कोई यूज करनी पड़ेगी तो बैसे भी ब पर इवे लिए वंजिर पोलीगोमिया को सकते हैं या वह नहीं हो सकते क्यों कि केवल वही पोलीगोमिया्य वह सकते है जिनकी powers क्या हो इन में से कोई हो एक बहुत important चीए घ्यान रखनी है इक power किसकी देखनी है केवल वेरिएबल याणि चलगी ही power देखनी है बागी की power व तो अब हमने को कुछ केस्टन कर के देखते हैं कि यहां में क्या करना है है नहीं कि आपने नहीं है तो पॉलिकोङ है आपने पर उब आपने को देखना है उनकी पावर को निकाल के देखना है अगर उनकी पावर 0, 1, 2, 3, 4, 5 इनहीं में से कुछ मिल रही है बिना fraction के और बिना minus के number के तो हम बोल देंगे कि वह वाला जो algebraic expression होगा वह क्या होगा यानि वह वाला पीजिये बेंच होगा वह पोलिगोमल यानि कि भॉबध होगा परना भॉबध नहीं होगा तो हम चेक करना स्टार्ट करते हैं तो देखो यहां वेडियाबल की पावर 2 है यहां 3 है यहां 7 है तो सब जगे पे क्या रहा है 0, 1, 2, 3, 4, 5 इनहीं में से आरी है कि वेडियाबल की पावर देखो यह आग वेडियाबल होगा अब देखो यहां देखना है तो यहां एक्षी ध्यान नहीं वाली है यहां x के रूट नहीं दिख रहा है यहां किवाल किसके रूट है 2 के रूट है यहां 2 के रूट है तो x की पावर यहां कितनी है 1 है और यहां तो x की पावर 0 है तो 0 भी हो सकता है त अब इसको लेको यहां दोके भी रूट है और एकस का भी रूट है तो यहां एकस का रूट है भी हो नहीं जोकर नहीं होगा अब आके देखो यहां एकस की कितनी है यहां नीचे वन बाइटू है डिनोमिनेटर में यहां से पावर दी है तो हम बोलेंगे कि यह भी क्या है नहीं है तो देखो एक यह है इन दोनों को दियान से सकते हैं यहां क्या है यह प्पर नहीं ले जासकते हैं तो इस तैप की जो एक्सप्रेशन्स दिखते हैं उनको क्या बोलता है रेश्नल तो इनको हम बोलेंगे कि यह वाले जो है वह कभी पॉलियोंगे नहीं हो सकते अब यहां मैंने एक और एक्जामपल दिया देखो तो इसको पहले हम थोड़ा सा सोल करके देखी हूँ तो क्या होगा देखो 3 by 2 ऐसे कैसे एक्स की पावर उपर कितनी है 3 by 2 नीचे वाला 1 by 2 जब उपर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस 1 by 2 और दोनों का जो आधार है बेस है वो क्या है एक्स एक्स है तो पावर्स क्या हो जाएगी सब्टेक्ट हो जाएगी माइनस हो जाएगी तो यह माइनस 1 by 2 आ गया वो प्लस y प्लस 7 3 by 2 इसमें से 1 by 2 जाएगा 3 by 2 का मत करता है 1 and half एक और आगा उसमें से आगा गया तो यहां क्या हुआ 3 by 2 पावर एक्स ओवी प्लस y प्लस 7 तो देखो यहां इसको थोड़ा सा सोल करने के वाद में क्या मिला सारी की सारी पावर यहां 1 है यहां 1 है यहां कुछ भी नहीं यह जीरो है तो क्या इनी मैं से कोई पावर मिल रही है तो हम बोलेंगे कि यह वाला एक्स्पेशन क्या ह होगा पोलेंगे होगा अब यहां देखो यहां एक्स की पावर कितनी है तीन है यहां सेवन का हूंट है लेकिन हमने देखा था किबल किसको देखना है वेडियेबल स्कूर देखना है तो यहां 7 चल तो है नहीं वेडियेबल तो है नहीं तो यहां एक्स की पावर कितनी है यहां देखो ऊपड जाएगा X, तो minus का 1 हो जाएगा, तो यहां एकस की power कितनी है, minus का 1 है, तो minus में नहीं होने चाहिए power, तो यह भी क्या होगा, अब यहां देखो, यह X है, इस X को हम क्या करेंगे, सबके आफल्त कर सकते हैं तो यहां X को X, इस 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 कर जायेगा, छहां क्या हुआ? यहां क्या हुआ? X से X कर जायेगा 13 X बजाएंगे तो यह क्या है देखो? यहां भी पावर बन है, यहां जीरो है, यहां कितनी है, तो हम बोल सकते हैं, यह वाला जो LJB का एक्स्टेशन है, यह भी क्या है, एक पॉलिरोमियल होगा, तो इसके बुद सरे एजम्बल्स हमने देख लिए हैं, तो जब भी कभी ऐसा कोई केस्टन पूछा जाए, तो हमें क्या करना है, वेडिएबल्स को देखना है, उनकी पावर को देखना है, अगर दिनॉमिनेटर में तो उसको उपढ़ ले जा के देखना है, अगर पावर इन में से कुछ आ रही है, तो हम बोल देखें कि वो वाला एक्सप्रेशन है, यहां एक बीजिया गज़िक है, वो प आगिए नंपरक्त किस्का और इंच भूरा सकते शोंने चुक्त करी अनपर कर राइक्स के इंच detis, इसमेच्व धाइण को किसे चाहँ कॉलिए, momento इन दूइल में कहले हैं, पॉल थे, चुछ में हो दो तुक्स कमें में खार रहा को इनकिृ पर वियोल। सबसके साब एक संदार्पर सबसेदि को व Scottish के इस अब रहुकिन Secretतियल असफान स्थी अन्हारन को ब्रस चलरों को करने कील बाइनassa 1 जरान ब्रेरम तो थीम्हें एंदि यांद या चाहिए सोगें सबस्केतर हैं अब इंस वी में लिएक एंड लेटे कर कार दिन्हें तो धिश्च प्रावल चेंड पारस प्रावर्य तो तो किसी भी polynomial में जो variable यूज करेंगे हम यानि जो चर यूज करेंगे उसकी जो सबसे ज़्यादा power होगी अधिक्तम वाली जो घात होगी उसी घात को क्या बोड़ा जाता है उस पूरे polynomial की क्या बोलते हैं हम degree बोलते हैं यानि की बहुपत की घात बोलते हैं पूरे की degree बोलते बोलते हैं और देखो मैंने दो एक्जम्पल लिखें से थूड़ा ये अलब टाइक है यहां किया है इसकी पावर क्या है तीन है अब देखो अगर आप लोग डाइड़क्ट करोगी कि जो सबसे जादा देख रहा है वहीं क्या है तो आपके गल्ति हो जाएगी यहां से यहां दो एनकुननी देखना एot नौ मेरी दिनने धीडियान कितनी निकल किया दिधिel,la Battle. या तो आम बोलेंगे यही क्याना है इसकी do क्यों क्यों कि इस इस पावर को हम क्या कर सकते हैं, दस को 8 बार multiply करके इसको एक single thumb बना सकते हैं, इसको बदल सकते हैं, तो यह जिए ध्यानक केवल variable की पावर को देखना है, यह variable की पावर 7 सचे जादा थी, तो इस वाले polynomial की degree क्या हो जाएगी, 7 हो जाएगी, अब एक गोल है, जिसमें क्या होत इस पूरे polynomial की degree क्या हो जाएगी, यह चीज़ भी ध्यानक का, इसके अलावास दो चोटे-चोटे-चोटे-चोटे अब है, तो देखते हैं, तो आगे हम और देखते हैं कि, जो degree of polynomial है, इस ही में दो चोटे-चोटे-चोटे नोड बन सकते हैं, वह जी क्या है, जैसे यह नोड है, और यह नोड यह नोड रूट है, इन दोलों को समरना बहुत नम अच्छे नोड है, एक नमम्र में क्या आणे कि अच्छा दे दिया. तो उसको क्या बोला जाखा है? इसका मतलब अगर हम यहां पर एक्स की पावर जीरो रखनी पड़ेगी हमाले को जीरो रखनी पड़ेगी तो जब अभी भी जीरो लखनी है तो एक नमपर में पूछ सकता है कि बताओ वाट अच्र भवबत की घार कितने होती है तो सुन्य होती है जीरो होती है चीज बहुत ध्यान से सबना है इसके अलावा देखो नोटु क्या करता है कि अगर वो जो कॉंस्टेंट था यानि जो अच्छा था उसकी ये चाहिव कि पी हमने की उच कर लिया सेवा। की ऊचला होगा तो इस वाले kays में क्या होगा देखो जी यो साब ऑ्क हो सकता ये किसी भी नमपर को multiply करते तो पर टो अगर अगर X की power 3 से मल्टिप्लाई करो गुना करो तो भी जीरो ही आएगा 99 हो एक्स की पावर उससे मल्टिप्लाई करे तो भी कितना आएगा जीरो ही आएगा अगर एक्स की पावर हजार उससे मल्टिप्लाई करे तो भी जीरो आएगा तो इसके साफ से तो लग रहा है कि दो पावर हो सकती ह भी होतीर है बहुत अच्छा केसर बावर अब हो hierarch के लिग करोके слова अब मैं क्या होगा, यहां x square plus 3x plus 1, यह polynomial दिया हुआ है, तो मैं इसको बाहरबार x square plus 3x plus 1 नहीं बलूबा, इसको मैं कोई नाम निकाल देता हूँ, नाम कैसे निकाला जाता हूँ, यहां कौन सा variable यूज किया है हमने, x वाला variable यूज करके इस polynomial को लिखा है हमने, तो हम क्या ल यह लिखने कर पर कभी गभी यूज किया जाता है, f भी यूज किया जाता है, के अब लिखने का एक तरीका है और कुछ भी नहीं है, f लिखो, पी लिखो, उससे कोई फरान नी पढ़ता, इसको क्या पढ़ा जाता है, polynomial in x, यानि x के अंदर यह क्या है, यह बहुपद है, अब देखो, इसका और एक्जमपल में लिखा है, जैसे यहाँ, वेडियेबल का उच किया है, उच किया है, तो इसको क्या रिख सकते है, जैसे मालनों कि मैंने इसको f u लिख दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह बाला एक्स्पेशन दिया होगा है, यह पोलिणोमेल है, उच का उच किया है, नहीं, उच कन उच किया है, और उसका नहाम उच किया है, तो f u एक को υ वालिणोमेल है in u, वाले वेडियेबल के अंदर इक को प्रिदोमिल बनाया वड़ा है, वो क्या रिख से ज्यादा वेडियेव़ीत को और ली दिए होगे हूते है, हमारे सनमयपस कुछ नाम दे दिया है तो पॉलिणोमियल इछ और कड एक्स ओर वाय वहस क्या होगा एक्सोर ब प्लस है एक्स यैक्स पूला सफिक तर तो इसको के वाल किया बोनके चना एंपर यह अथर यह बन डरamel है तो इस यह आप लेजे Thank you.